तो वीडियो शुरू करें। Hello everyone, welcome back to Bunny Later YouTube channel. और आज के वीडियो पे हम k20 Pro device के ऊपर बात करने वाले हैं।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो रिसेंटली जो xiaomi का ऑफिशियल miui 12.5 का जो लेटेस्ट अपडेट था xiaomi K20 और k20 Pro दोनों डिवाइस पर, तो इस अपडेट पे ना काफ़ी सारा जो है आपको बग देखने को मिल जाता है, चाहे वो कैमरा रिलेटेड हो या फिर कोई परफॉर्मेंस रिलेटेड। और ख़ासकर जो है डार्क मोड पे काफ़ी सारा जो है बग देखने को मिला था। तो इन सभी बग से जो है बचने के लिए मैं एक बहुत ही सिंपल उपाय जो है आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ। अगर आप लोगों को miui पसंद है तो जो ग्लोबल या फिर इंडियन वाला जो वर्जन है उसको आप स्किप कर सकते हैं और जो xiaomi का जो eu ROM है उसे आप यूज़ कर सकते हैं। और xiaomi का जो eu ROM है उसका 12.5 वाला वर्जन जो है k20 series के लिए जो है आ चुका है, आप आराम से यूज़ कर सकते हैं। और इसमें लाइक इंडियन वाला वर्जन से काफ़ी अच्छा जो है UI पे चेंजेस देखने को मिलता है और साथ ही साथ जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको जो है इंक्रीज देखने को मिलेगा eu ROM पर। और आज जो है हम इसी के ऊपर बात करने वाले हैं और एंड में बताऊंगा इसको कैसे फ्लैश करना है, क्योंकि इसका जो फ्लैश करने का प्रोसेस है वो थोड़ा सा ट्रिकी है, तो आपको एंड में बताऊंगा। तो अभी हम बात करेंगे xiaomi के eu ROM के बारे में। तो सबसे पहले हम हमेशा की तरह सेटिंग पे आएंगे। यहाँ पे जो miui version है आप यहाँ पे देख सकते हैं 12.5.4। ऑल स्पेक्स पे आपको कर्नल वगैरह या फिर बिल्ड नंबर वगैरह आपको सब कुछ मिल जाएगा। और बाकी सब सेटिंग पे आपको सेम ही देखने को मिल जाता है और एक्स्ट्रा फीचर्स वगैरह आपको ज़्यादा कुछ ऐड नहीं किया है। अगर आ, इसमें नया कुछ बात करूँ तो इसमें आपको जो है गैलरी पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है रिकमेंडेड। तो यहाँ पे अगर आप आएंगे तो यहाँ पे फ़ोटोज़ या फिर वीडियोस रिलेटेड काफ़ी सारा जो है आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो है आप अपने फ़ोटोज़ वगैरह को एडिट कर सकते हैं और वीडियोस भी आप यहाँ पे एडिट कर सकते हैं और ये सभी जो है ऑप्शन आपको गैलरी पे मिल जाता है। एंड नेक्स्ट अगर आप कैमरे पे आएंगे तो यहाँ पे जो है आपको क्लोन मोड भी आपको यहाँ पे मिल जाता है, तो आप क्लोन वीडियो या फिर फोटोज़ वगैरह खींच सकते हो। और इसमें जो है कैमरा परफॉर्मेंस जो है आपको अच्छा खासा मिल जाता है। बाकी कैमरा की सेटिंग सेम ही है और आप जो है इसमें जी कैम भी इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे थीम पे आएंगे तो यहाँ पे एक अच्छी बात यह है कि ये जो है चाइना बेस्ड थीम स्टोर है, तो यहाँ पे जो है आपको अच्छा खासा जो है थीम वगैरह आपको मिल जाएगा, आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। थीम स्टोर पे आपको जो है काफ़ी सारा जो है कस्टमाइजेशन देखने को मिल जाता है और यहाँ पे जो है आप एनिमेशन वगैरह भी चेंज कर सकते हैं। साथ ही साथ जो है आपको MIUI का जो नया बूट एनिमेशन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है और जो बूट ऑडियो है उसको भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। एंड उसके बाद जो है और जो इसका यूआई है काफ़ी ज़्यादा जो है इम्प्रूव किया गया है यूआई पे। आपको एनिमेशन वगैरह पे जो है ज़्यादा लैग वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पे जो है अगर आप वॉल्यूम बार पर अगर आप गौर करोगे तो यहाँ पे जो है जो ब्लर इफेक्ट है वो काफ़ी जो है अच्छा कर दिया गया है। लेकिन ये जो है आपको इफेक्ट जो है आपको जो ग्लोबल वाला वर्जन है वहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलता है। लेकिन जो xiaomi का eu ROM है यहाँ पे आपको ये जो है ब्लर इफेक्ट आपको वॉल्यूम बार पे देखने को मिल जाता है। तो अभी इस रोम की अगर परफॉर्मेंस की बात करूँ तो मैंने ये जो है करीब एक हफ्ते से यूज़ कर रहा हूँ और अभी जो है परफॉर्मेंस की बात करूँ तो काफ़ी अच्छा जो है आपको इस रोम पर आपको देखने को मिल जाता है और आप गेमिंग वगैरह भी अच्छी तरीके से कर सकते हो, आपको कोई भी इशू नहीं मिलेगा। और अगर आपने पहले भी xiaomi का जो eu ROM है अगर आपने पहले भी यूज़ किया है तो आप लोगों को पता ही होगा जो ग्लोबल या फिर इंडियन वाला वर्जन है उससे काफ़ी इम्प्रूव्ड है ये eu ROM, क्योंकि ये ज़्यादा से ज़्यादा जो है चाइना बेस्ड रोम होते हैं। और उसके बाद अगर बैटरी परफॉर्मेंस की बात करूँ तो बैटरी परफॉर्मेंस भी आपको जो है अच्छा खासा देखने को मिल जाएगा। वो स्क्रीन ऑन टाइम है आपको फोर टू फाइव आवर्स आराम से मिल जाएगा। उसके बाद अगर गेमिंग परफॉर्मेंस की बात करूँ तो वो भी काफ़ी कमाल का है और गेमिंग टर्बो पे जो है काफ़ी सारा जो है फीचर्स ऐड किया गया है, जो नया गेमिंग टर्बो आया है xiaomi के डिवाइस पर। तो यहाँ पे जो है आपको जो वॉइस चेंजर है वो भी आपको देखने को मिल जाता है। तो आप जो है गेमिंग करते समय भी अपना वॉइस जो है चेंज कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट अगर बात करूँ नेटवर्क कनेक्टिविटी की, वहाँ पे भी जो है आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। और यहाँ पे जो एनएफसी वगैरह है वो भी वर्किंग देखने को मिल जाता है और जो मी शेयर वगैरह है वो भी काम करता है अच्छी तरीके से, कोई भी इशू नहीं है। और इसमें लाइक और MIUI जो प्लस है वो भी आपको देखने को मिल जाता है कि विंडोज़ पीसी से जो है एंड्रॉयड मतलब MIUI डिवाइस पर जो है आप डाटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं वायरलेसली। और ये अभी जो है बीटा वर्जन पे है और इसमें जो है आपको डार्क मोड पे भी आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि कुछ ऐप्स जो है और अभी भी जो है डार्क मोड को अच्छी तरीके से जो है सपोर्ट नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी जो है बहुत सारा जो है ऐप्स विदाउट कोई प्रॉब्लम जो है आप डार्क मोड को जो है यूज़ कर सकते हैं काफ़ी सारा ऐप्स पे। तो अभी बात कर लेते हैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस की।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
तो सबसे पहली बात तो इंस्टॉलेशन जो प्रोसेस है वो सिंपल है, लेकिन इसमें लाइक एक ही प्रॉब्लम है कि अगर आप डायरेक्ट डाउनलोड करके जो है अगर आप इंस्टॉल करेंगे तो ये डायरेक्टली नहीं होगा। तो उसके लिए जो है आपको सबसे पहले तो आपके पीसी या फिर अपने फ़ोन पे ही कर सकते हो। तो सबसे पहले जो इसका रोम का जिप फाइल होगा उसको आपको एक्सट्रैक्ट करना होगा। एक्सट्रैक्ट करने के बाद जो है यहाँ पे आपको फाइल पे जाना है। यहाँ पे जो है आपको एक फोल्डर मिलेगा मीटा और I N F ऐसा कुछ करके। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको इस फाइल को ओपन करना है। फिर यहाँ पे जो है कॉम पे जाना है, उसके बाद गूगल एंड उसके बाद जो है यहाँ पे एंड्रॉयड पे जाना है। फिर आपको जो है यहाँ पे एक अपडेटर स्क्रिप्ट मिलेगा। तो यहाँ पे जो है आपको इसको थोड़ा सा एडिट करना होगा। तो यहाँ पे एक ही चीज़ करना है।
जी के सीख ले सीख के जी ले कभी मेरी बातें।
तो पहला लाइन पे आपको काफ़ी सारा जो है इसका जो k20 या फिर k20 pro डिवाइस का जो कोड नेम है राफेल, इनमें से आपको जो है पहला जो राफेल है तो यहाँ पे इन लिखना है, क्योंकि जो राफेल है वो मी 90 प्रो जो डिवाइस है जो ग्लोबली लॉन्च हुआ था, तो वहाँ पे जो है राफेल कोड नेम रखा गया है। और जो इंडिया पे लॉन्च हुआ था k20 pro, तो यहाँ पे जो है राफेल इन करके जो है कोड नेम रखा गया था। तो इसी वजह से जो है आपको इस रोम को फ्लैश करते समय जो है आपको error 7 देखने को मिल जाएगा। लेकिन अगर आप राफेल लगा देंगे तो ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगा और आप इन लगा के जो है इसको सेव कर लीजिए। एंड फिर सभी जो फाइलें हैं इस रोम के पैक के अंदर जितने भी फाइलें थे उन सभी को जो है कंप्रेस करके जो है फिर से जो है जिप फाइल बनाना है। एंड उसके बाद जो है आप फ्लैश कर लीजिए, आराम से हो जाएगा और ये error 7 जो है बिल्कुल भी नहीं आएगा। इस रोम का जो डाउनलोड लिंक वगैरह है वो आपको Telegram पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आई होप आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा पसंद आए तो शेयर भी कर देना। और हमारे चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा। एंड नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Good bye.